नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम लेकर आए हैं एक बेहतरीन powerful soup लेकर आए हैं। अगर आप इस सर्दी में बनाकर इस soup को पिएंगे ना दोस्तों, तो आपकी जो हड्डियों में कमजोरी है, जोड़ों में दर्द है और थकान होती है, इस soup से दोस्तों सब दूर हो जाएगा। तो बहुत ही टेस्टी दोस्तों ये soup बनने वाला है, तो वीडियो में बने रहिए। इस soup को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर एक बर्तन ले लिया हूँ। इस बर्तन में एक चम्मच भर के देसी घी ऐड करेंगे। दोस्तों देसी घी बहुत ही ताकतवर होता है हमारे हड्डियों के लिए और जोड़ों के लिए। तो इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर तीन लहसुन की कली चॉप करके ऐड करेंगे। इसके बाद दोस्तों एक टुकड़ा अदरक चॉप करके ऐड कर देंगे। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर एक प्याज ले लिया हूँ, तो उसको बारीक चॉप करके ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से दोस्तों इसे मिक्स कर लेंगे। तो एक मिनट तक दोस्तों इसे हमें सॉफ्ट कर लेना है। और फिर उसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ गाजर। तो दोस्तों गाजर ना बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे शरीर के लिए, तो इस वजह से दोस्तों मैं यहाँ पर गाजर ऐड किया हूँ। इसके बाद हम यहाँ पर कच्चा पपीता ले लिए हैं दोस्तों। कच्चा पपीता हमारे हड्डियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि कच्चे पपीते में कैल्शियम पाया जाता है। इस वजह से दोस्तों हमारी हड्डी बहुत ही मजबूत होती है, तो इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। तो कच्चा पपीता को दोस्तों मैं कद्दूकस कर लिया हूँ। तो मैंने यहाँ पर आधी कटोरी दोस्तों कच्चा पपीता को कद्दूकस किया हूँ दोस्तों। ये देखिए थोड़ा सा मैंने कद्दूकस किया हूँ, तो इसको मैं ऐड कर दूँगा। इसके बाद दोस्तों हरी इलायची ऐड कर देंगे तीन फोड़ के मैं यहाँ पर ऐड किया हूँ दोस्तों। अब हम यहाँ पर सब चीज़ को दोस्तों अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। लगभग दोस्तों लो फ्लेम में दो मिनट तक इसको ऐसे ही चला चला कर दोस्तों मिक्स करना है। फिर उसके बाद दोस्तों अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे पानी। तो जितना आपको soup पीना है उतना आप पानी ऐड कीजिएगा। तो मैं यहाँ पर दो कप पानी ऐड किया हूँ। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ हल्दी, तो एक चौथाई चम्मच हल्दी ले लिया हूँ दोस्तों। दोस्तों हल्दी हमारे बहुत ही फ़ायदेमंद करती है, जैसे गले में जो खराश होती है वो दूर करती है और हड्डियों को भी मजबूत करती है। जॉइंट पेन में भी दोस्तों ये बहुत ही असरदार होती है हल्दी। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ ब्लैक पेपर आधा चम्मच। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ दालचीनी पाउडर एक चौथाई चम्मच। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर एक हरी मिर्च ऐड किया हूँ चॉप करके। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैंने ले, ले लिया हूँ हरा प्याज बारीक चॉप करके। तो प्याज ना दोस्तों बहुत ही फ़ायदेमंद करता है, तो इसको ज़रूर आप soup में इस्तेमाल कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर पूरा हरा प्याज ऐड कर दिया हूँ। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक ऐड करने के बाद दोस्तों इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद दोस्तों अब हमें इसे लो फ्लेम करके ढक देना है दोस्तों पाँच मिनट के लिए। तो बहुत अच्छे से दोस्तों हमारा soup अच्छे से पक जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर पाँच मिनट हो गए हैं और मैंने यहाँ पर कैप को निकाल दिया हूँ। बहुत ही बढ़िया दोस्तों खुशबू आ रही है और इसे हमें एक बार अच्छे से मिक्स कर देना है। तो ये देखिए दोस्तों हमारी यहाँ पर soup तैयार हो गया है, बहुत ही पावरफुल दोस्तों ये soup बनके तैयार हो गया है। आप इसे सर्दियों के मौसम में ज़रूर बनाकर पीजिएगा। आपके हड्डियों और जोड़ों में दर्द और जो थकान होती है दोस्तों हमारे शरीर में, वो सब दूर कर देगा दोस्तों इस soup को पीने से। दोस्तों इस soup में कच्चा केला पड़ा है, गाजर पड़ा है दोस्तों, बहुत ही पावरफुल दोस्तों ये soup बना हुआ है और ज़रूर आप इसको इस सर्दी में बनाकर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिएगा, क्योंकि हम ऐसा वीडियो लाते रहते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।